इसलामु अलेकुम मैं हूरुकईया आप देख रहे हैं प्यारी तुकईया का किचन डोनट्स हार्ट हो जाते हैं कुछ घंटो बाद ही डोनट्स हैसे राइस नहीं होते प्रॉपर बेक नहीं होते प्रॉपर फ्राय नहीं होते कितने महीनों तक इसको freeze कर सकते हैं और किस तरीके से हम इसको serve कर सकते हैं मैं जो recipes आपके साथ share करती हूँ वो मैं आपके साथ share करती हूँ जो मैं home business करती हूँ मेरे business की recipes हैं जो मैं आप लोगों के साथ share करती हूँ perfect recipes होती है छोटे से छोटा point कोशिश करती हूं proper clear ककि जाये में बहुत जादा ब допूल हूं लेकिन मैं clear करती हूं तो यहां पर मैं आज बना रही हूं बैक डोनेट जिनको आप फ्रीज भी कर सकते हैं आप करें किसित बाइगा करें कितना ब्रूफ करने कितना ब्रूफ कर सकते हैं ब intuitively डिया mam मेरे से भी बहुत मिस्टेक होती थी तो मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी छोटी से चोटी टिप जो कि आपको यूटूब पे कहीं भी नहीं मिलेगी इतनी आसान डोनेट की रेसिपी आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करी हैं वो 6-7 डोनेट बन जाएंगे कितने ग पॉंटेक ठीक है थीक है तो लाच-साइज ή case का एग लेंगे हम लोग और वो है रूम टेपरेटर का आपने बिल्कूल नहीं करना थोड़ा थंडा थोड़ा करम नहीं उसके बाद मैंने इस के अंदर एड कर दिया है पानी। सुद की आउपनी उसके बाद मैंनेस के अंद नहीं हो रहा था तो इसलिए जो है ना मैंने सोचा कि यहां पर बड़े कप में डाल लेती हूं तो इसलिए मैंने यहां पर बड़े कप में ले लिया था अच्छे तरीके से इसे मिक्स करेंगे आतनी मैंने एड कर दिया है ऑईल मैंने यहां पर ले लिया है थ्री टेबल स्प इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे घर डबाध तो यहां पर आप पानी के अन्दर ओी ने मेंगे ले ले लcken माध दूबलिप्वली स्पुन निया तो करने लिए मैधा हैंगे जो ईए 10 एख मने और लिए हैंगे, करते हैं उसके बाद मैं salt add कर दूंगी हाफ टी स्पून तक इसमें salt चला जाएगा और साथ में add करी हूं East अच्छा यहां पर टू टी स्पून तर इस लेनी है अगर सरदिया है तो इस तरह से जल्दी अगर से एक्टिव नहीं होती है आपने क्या करना है आपने यहाँ पर लेना है और वन कप पानी लोग जिसमें चाय पिते ना तो वो पन कप पानी लेने के बाद उसमें East को तोज़ दियर के लिए अग्टिव करोगे फिर अगला प्रोसीजर करोगे यह वेला है यहां पर मैंने ब्रेड इंप्रूवर ले ले लिए तकरीबन One Teaश्पून ठीक हैा और यहां पर है ना अच्छे तरीक्वे से इनको मैंने कर लेना है सब चीजों को मिक्स बहुत अच्छे से ड्राय इंजिनर्ट को मिक्स करना है यहां पर क्यूंक्वे में और आवन आन करने क यहां पर मैंने अंडे वाला जितना भी बैटर था वो मैंने मैदे के अंदर डाल दिया और अच्छे से इसको soft dough बनाएंगे कभी भी आपने क्या करना है जो doughnuts की dough होती है जैसे pizza की dough के लिए अपने method होता है softness नहीं आएगी जाल नहीं बनेगा और अंदर से hard हो जाएगी ठीक है अब मैंने हलके हलके हातों से बाइर इसको निकाला और थोड़ा सा मैदा डस्ट किया और इसको stretch कर दिया अच्छा मैंने कितनी देर stretch किया तक्रीबन धाई से तीन मिनट प्रॉपर इसको मैंने stretch किया इसी तरह से ठीक है इस तरह से stretch करते जाना है आपको ताकि इसके अंदर elasticity आती जाए और इस अपना काम करेगी जब हम इसको rice करने के लिए छोड़ेंगे यहाँ पर मैं बता दू हलका soil लगाएंगे बाउल में इसको ज़्यादा देर rice करते नहीं है ठीक है इसको मैंने oil लगाया oil लगाने के बाद जहना मैंने यहाँ पर इसको छोड़ देना है त 10 मिनट मैंने दिये इसको 1 4th cup होता है ना measuring वाला उसमें से 1 tablespoon और add कर देंगे तो उतना पानी यूज हुआ है यह मैदा कम और ज्यादा पानी लेता है उसी साफ से नीम गरम पानी यूज करना है ठीक है पानी का दिहान रखना है अच्छा जो normal size का पेरा होता है जो हम doughnuts बना तो यहां पर मैंने बनाया लेकिन जिनको मुझे doughnuts देने थे उन्होंने कहा कि हमें आप doughnuts ज्यादा quantity में दे क्योंके बच्चे और भी हैं हमारे पास हैं तो आप ज्यादा quantity में बना दे अब मैंने तो इतनी से dough बनाई थी साथ मैंने का चलें आप लोगों के लिए video record हो जा और मैंने जो है ना इसको तकरीबन एक doughnut ज्यादा कर दिया था ठीक है तो आप लोग इस तरह से मैंने इसको जैना तकरीबन 65 ग्राम का पीरा कर दिया था ठीक है ना वह चोटा था ना वह बड़ा था वह दर्म्याना साइस का था ठीक है अब यहां पर कोई भी मोले लोगे इससे आपने नग्रीज ने करना इसको आपने डॉस्टिंग करनी है मै्दे की ठीक है डॉस्टिंग कर लोगे मैदे की और उसके बाद हम लोग आप इसके अंदर र gjाकर सारे डोनस को हलका साप्रेस करेंगे और इसको हम फ्रूफ होने के लिए 15 मिनट के लिए आप नॉर्मल कोई भी धकन वगएरा होता है ना बोटल का आप उससे इसको होल भी कर सकते हो अगर आपको नहीं समझ आ रहा ना तो मैंने डिस्क्रिशन में वीडियो का लिंक दे दूंगी आप लोग वीडियो भी देख लें बहुत पसंदारी है बहुत लोगों ने ट्राइए की और बहुत सारी दौाइएं दी है मेरे पास यह डॉनट कटर है ना इससे बहुत जल्दी सो जाता है तो मैंने क्या किया इससे फॉरण से शेप दे दी थी डॉनट की अचा डॉनट कटर जब भी यूज करना है आपने यह ख्याल लगना है कि डॉनट कटर को मैदे में डिप करोगे उसके बाद कटिंग करोगे इससे शेप बिल्कुल लूज नहीं होती है बहुत दबरदस और परफेक्ट रहती है तो अगर आपके पास डॉनट कटर नहीं है तो कोई शुनी है मैंने वो वीडियो में आपको बगाया है जो साइड जिसकी रह जाएंगी ना फिर मैं एक राउंड वाला पेड़ा भी आ तो इसलिए जो है ना मैं तो तोड़कर जो दिखाऊंगी वो एक्स्ट्र मैंने इसी में से निगाला वाई ठीक है तो उनके बाद उनके और था है कि हमें इस एक्स और कर दें लेकिन छोटे-छोटे से कर दें फिर मैंने अगें डो बनाई मैंने फॉरण से उसको प्रूव यहां पर मैंने 15 मिनट अगें छोड़ दिया उसके बाद मैंने एक अंडा लिया पूरा अंडा है आप चाहो तो अकेली जड़ी भी ले सकते हो उसको अच्छे से फैंड कर मैंने सारा डॉनट्स पर लगा दिया था आप चाहो तो आप मिल्च भी लगा सकते हो सिंपल दू जो था ना नॉर्मल वह भी आप रोक उसके लगा सकते हो यहां पर मैंने पूरा अंडा लेकर लगा दिया आच्छे आवन को मैंने प्री हीट किया वा था 180 पर ठीक है और मैं इसे 170 पर बेक किया है तकरीब यह तकरीब लगें 15-16 मिनट ठीक है तो यहां मैंने सेंटर वाली उस पर रखकर तो मैंने इसको बेक कर लिया और यह माशालला से बहुत अच्छा कलर आ गया था तो मुझे अगर थोड़ा से कलर कम भी लगे ना तो मैं इसको उठा कर दूसरी वाली शेल्फ पर रख देती हूं इसी तरीके से अब मुझे हलका सा कलर चाहिए यहां पर तकर क्योंकि यह जल्दी हो जाता है 15 मिनट में तो यह देखे माशाला माशा थेला जबरदस्ट कलर आ चुका है तो यहां पर मैं आपको दिखा दूँ कि यहां पर धेख लें माशाला माशालारा कितने जबरदस्ट डॉनट लग रहे है अच्छा इनको आप लोग अच्छा बहुत ज्यादा ज्यादा टाइम हो जाता है, तो डोनट कभी भी सही नी बनते हैं, और फ्राइ करो, या फिर आप इसको बेक करो, या हार्ड हो जाते हैं, अब जैसे मैंने निकाला था ना, तो उपर कपड़ा देखे, या कोई भी पेपर शॉपर देखे, आपने इसको 15 मिन पर सिरफ पिंग कलर कर देना, तो मैं सिरफ एक वही ले रही हूँ, पिंग बाकी सब जहना, मैं थोड़ा थोड़ा सा ना, इसको निकाल रही हूँ, पाइपिंग बैग में के उपर से टॉपिंग करने के लिए, तो यहां पर यह दूसरे वाले भी फॉरं से मैंने बेक कर अच्छा सा कलर दिया था, क्योंकि उनको मैंने चॉकलेट नहीं लगानी थी, तो उसके ओपर सिरफ मैंने शूगर डस्ट करनी थी, उसको भी मैंने कवर करके लख दिया, और यह दोनों चॉकलेट्स हैं, यह डाक चॉकलेट है, इसको मैंने ओयल डाला था, इसके अंदर 100 यह 150 ग्राम चॉकलेट ली यह 150 ग्राम ले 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 उसके अंदर 1 टेबल स्पून ओयल एक करके मैंने डाल दिया था, अच्छा ओयल ज्यादा इसलिए एक पर शाइन इतनी को क्यूट मज़े की शाइन आती ना देखने में, और जब यह हार्ड हो जाएगी ना तो भी इसके है तो आपने तुड़ा से ज्यादा ओयल डाल कि इसको डबल बॉइलर पर मेल्ड कर लो या आवन में मेल्ड कर लो, सिंपल ठीक है और वाइट चॉकलेट को भी मैंने सिंपल रखा था, अच्छा वाइट चॉकलेट चुके में पास खतम होई थी अभी में पास रिसीव नह हो रही थी और मुझे वीडियो भी बनानी थी और मुझे भेजने भी थे तो बहुत जादा ना मुझे जल्दबाजी हो भी थी के जल्दी-जल्दी कर लों सब कुछ, लेकिन आपको एक परफेक्ट और बिल्कुल एक्जैक्ट रेसिपी मिल जाए, मैं कोई भी पॉइंट म हो गए ना आप रूम प्रेपरेचर पर आके ठंडे हो जाएंगे ना फिर आप इसको फ्रीज कर लो लेकिन चॉकलेट बगारा कुछ नहीं लगानी आपने उसके उपर जैसे पीछे सिंपल थे पढ़े मिया ना उस तरह से करके फ्रीज कर लो जब आपको निकाल के सर्फ कर तो इसी तरह इसको भी फ्रीज कर सकते हैं कोई इशू नहीं और अगर आप लोग इसको रखेंगे फ्रीज के अंदर तो फ्रीज में एटाय जार हो ठीक है एटाय जार में रखेंगे तो आप लोग उसको भी सर्फ कर लोगे निकालोगे और आवन माइक्रोवेफ कर लोगे यहोब ए रेसिपी आप लोगो पसंद आएगी पूरी कुशिछ थी कि मैं डेटेर्ज रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ आप लोग इसे हूम बिजिस के तौर पर जरूर से इस्तमाल कर सकते हैं इस रेसिपी को जरूर से झाल झाल